नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की video में मैं आपको Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर आप अपनी subsidy को घर बैठे कैसे check कर सकते हैं, कैसे अपनी subsidy का पता लगा सकते हैं, इस टॉपिक के ऊपर मैं आपको जानकारी देने वाला हूं और आपको एक तरीका बताऊंगा जिसमें आप घर बैठे सिंपल से मेथड से अपने subsidy को check कर पाएंगे Pradhan Mantri Awas Yojana के अंदर। तो दोस्तों, उसके लिए करना क्या है, सिंपली आपको ये पूरी वीडियो देखनी है ताकि आप इसे ठीक से समझ जाएं और इसका लाभ ले सकें। तो दोस्तों, आपको अपने फ़ोन पर गूगल ब्राउज़र ओपन कर लेना है या कहीं पर भी आप गूगल ब्राउज़र को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर जब आप गूगल ब्राउज़र ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको लिखना है PMAY, ठीक है, PMAY लिखना है और उसके बाद आपको इसको सर्च कर लेना है, ठीक है। PMAY लिख के आप इसको सर्च कर लीजिए और उसके बाद आपको ये पहला ऑप्शन जो दिखेगा यहीं पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों, मैं आपको ये बता दूं कि देखिए, सभी लोग Pradhan Mantri Awas Yojana में अप्लाई करते हैं, लेकिन उनके मन में ये ज़रूर डाउट रहता है कि उन्हें कितनी subsidy मिलेगी, कितनी उन्हें छूट मिलेगी, कितना उनको लोन मिले मिलेगा या लोन के आधार पर कितना उनको पैसा बचत होगा। तो यहाँ पर आपके सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे, आप खुद ही check कर सकते हैं, आपको किसी से पूछने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम यहाँ पर पहले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। जैसे आप यहाँ पर पहले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर बहुत सारी बातें हैं लिखी हुई, आप इन्हें चाहें तो पढ़ भी सकते हैं या आपके काम भी आ सकती हैं। नहीं अगर पढ़ना चाहते तो आप सिंपली ये देखिए आपको यहाँ तीन लाइनें नज़र आएंगी, इन तीन लाइनों के ऊपर आपको यहाँ क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर तीन लाइनों के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा और यहाँ पर एक ऑप्शन है नीचे subsidy Calculator, ठीक है। चलिए मैं बैक कर देता हूँ, आपको दिखाई नहीं दिया होगा। ये देखिए subsidy Calculator, मैं थोड़ा इसे जूम भी कर देता हूँ। तो आपको इस subsidy Calculator के ऊपर क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ subsidy Calculator के ऊपर क्लिक करेंगे तो देखिए एक subsidy कैलकुलेट करने वाला कैलकुलेटर आपको यहाँ पर मिल जाएगा, जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि कितनी इनकम और कितने लोन पर आपको कितनी subsidy भारत सरकार की तरफ से मिलेगी। तो यहाँ पर मैं आपको एक दो बार करके भी दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपकी इनकम यहाँ पर तीन लाख रुपए है, ठीक है, तो हम यहाँ पर तीन लाख रुपए लिख देते हैं। उसके बाद हम यहाँ पर देख लेते हैं कि लोन अमाउंट, तो मान लीजिए हमें यहाँ पर मिला छः लाख रुपए का लोन अपने मकान के लिए Pradhan Mantri Awas Yojana में, ठीक है, तो ये है छः लाख रुपए। अब यहाँ पर नीचे जो देखिए ये ध्यान देने वाली बात है, ये जो टेन्योर यानी कि लोन चुकाने के लिए जो मिलने वाला जो समय होता है, तो यहाँ पर मैक्सिमम जो है वो बीस साल के लिए बोला जाता है। तो यहाँ पर अगर आप मैक्सिमम करेंगे बीस साल के लिए अगर आप रखेंगे तो आपको ज़्यादा subsidy मिलेगी। अगर आप कम करने की कोशिश करेंगे यानी कि कम टाइम के लिए अगर लोन रख लेंगे तो आपको कम subsidy मिलेगी। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, ये दो सौ चालीस यानी कि मैंने बीस साल सेलेक्ट किया हुआ है। उसके बाद आपको ये यस यस सेलेक्ट करके रखना है और उसके बाद नीचे देखिए ऑप्शन आपको दिखेगा subsidy अमाउंट। तो यहाँ पर मेरे को टोटल subsidy जो मिलने वाली है इस आधार पर जो मैंने अभी आपके सामने फिल किया था 3 लाख रुपए की इनकम और 6 लाख रुपए के लोन पर दो लाख सड़सठ हज़ार दो सौ अस्सी रुपये की मुझे टोटल subsidy मिलने वाली है। अब यहाँ पर हम यहाँ पर दिखाते हैं आपको कि अब मैं इसको 20 साल ना करके इसको 10 साल कर देता हूँ, ठीक है। 10 साल यानी कि 120 महीने। अब मैंने इसको 120 महीने कर दिया, सेम इनकम वही है, सेम लोन वही है, सिर्फ मैंने महीने जो है वो कम कर दिए। मैं चाहता हूँ कि कम टाइम में लोन पूरा हो जाए। अब यहाँ पर देखिए, आप ध्यान दीजिए, वहाँ पर हमें दो लाख सड़सठ हज़ार की subsidy मिल रही थी, तो यहाँ पर हमें एक लाख इकसठ हज़ार छः सौ अड़सठ रुपये की subsidy सरकार देगी। तो यहाँ पर ध्यान देने वाली बात यही है कि जितना ज़्यादा टाइम तक आप लोन आगे रखेंगे उतनी ज़्यादा subsidy यहाँ पर मिलती है, और जितना हम कम टाइम में इसको चुकाने की कोशिश करते हैं तो subsidy थोड़ी कम हो जाती है। अब यहाँ पर चलिए हम कुछ और भी ट्राई करके देखते हैं। जैसे मान लीजिए मेरी इनकम 4 लाख रुपए हम लगा लेते हैं, ठीक है, ये 4 लाख रुपए, और लोन सिर्फ हमने लिया 4 लाख रुपए, ठीक है। मैं सिर्फ ऐसे ही आपको एक बार और करके दिखा रहा हूँ। और अब मैं इसको चाहता हूँ कि ये सिर्फ कुछ महीनों के लिए ही मैंने इसको ले लिया, तो मैंने सिर्फ 81 महीने ऐसे ही इस पर टाइप कर दिया है। अब आप नीचे हम देखेंगे तो देखिए सिर्फ सतहत्तर हज़ार रुपये की subsidy हमें गवर्नमेंट की तरफ से मिलेगी। तो इस तरह आप अपनी कैटेगरी, आपकी इनकम, आपकी लोन या कितना लोन आपको मिल रहा है, उस आधार पर आप यहाँ पे खुद चेक कीजिए, आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है, और आप यहाँ पर देख पाएंगे और उसी के आधार पर आप अपना प्लान भी बना पाएंगे और हिसाब भी लगा पाएंगे कि आपको कितनी subsidy मिल पाएगी और कितना आपको लाभ यहाँ पर pradhanmantri Awas Yojana के अंदर होगा। तो दोस्तों ये जानकारी आपके लिए खास थी, कैसी लगी आपको ये जानकारी हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ भी इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटी के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।